करनाटक में सिद्रमया के नेतरत वाली सरकार ने राजी सरकार के करमचारियों की ओल्ड पेंशन स्कीम की मांग को पूरा कर दिया है राजी सरकार ने NPS यानि न्यूपेंशन स्कीम को रद करने का आदेश जारी कर दिया है राजी सरकार ने दिसूचना जारी कर कहा है कि अपरेल 2006 से पहले नियुक्त सरकारी करमचारियों को ओपियस के दारे में लाया जाएगा राजी सरकार ने साफ कहा है कि या योजना सभी सरकारी करमचारियों पर लागो नहीं होगी OPS के वल उनी कर्पचारियों पर लागू होगा जो अपरेल 2006 से पहले भरती हुए थी इसी के साथ पुरानी पेंशन योजना के लिए 6 सरते भी लगाई गई है मुख्यमंत्री सिद्रमया ने इसकी गोसना करते हुए काया कि जब सरकारी कर्मचारी नई पेंशन योजना के खिलाब हर्ताल पर थे तो उन्होंने उनसे इस मान को पूरा करने का वादा किया था OPS का एलान करते हुए सिद्रमया ने कहा कि 2006 के बाद भरती हुए राजे सरकार के लगबग 13,000 सरकारी कर्मचारी को पुरानी पेंशन योजना में शामिल करने का आदेव जारी किया गया है चुनाओं से पहले भी जब राश्ट्य पेंशन परनाली यानि NPS से खिलाब कर्मचारी हर्ताल पर थे नई पेंशन योजना के तहट कर्मचारी अपने वेतन का एक हिस्सा पेंशन फंड में योगदान करते हैं इसके आधार पर वे रिटार्मेंट पर एक मुष्ट रास के हगदार होते हैं परानी पेंशन योजना दिसंबर 2003 में बंद कर दी गई थी और नई पेंशन योजना एक अपरेल 2004 को लागू हुई थी